हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूं आप स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम CDP VAAL VIKAS SHIKSHA SHASTRA का 30 क्वेश्चन का सेशन लगाएंगे, जो कि सीटेट परीक्षा की दृष्टि से काफी हेल्प करेगा। वीडियो को लाइक जैसा लाइक करें, जैसा शेयर करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन है आज का, शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। ऑप्शन देखेंगे, ए है शारीरिक विकास की तीव्रता, बी है दूसरों पर निर्भरता, सी है नैतिकता का होना, डी है मानसिक विकास में तीव्रता। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शैशवावस्था की विशेषता नहीं है या फिर नहीं में क्वेश्चन पूछा गया है। तीन ऑप्शन यहाँ पॉजिटिव में होंगे और एक नेगेटिव में होगा, वही आपका आंसर हो जाएगा। जैसे कि हम बात करते हैं, पहले विशेषता की बात करते हैं, तो जैसे कि हमारा होना चाहिए यहाँ पे कि विशेषता जो होती है शैशवावस्था में बच्चे में शारीरिक विकास की तीव्रता, दूसरों पर निर्भरता और मानसिक विकास में तीव्रता। जो नहीं होगा हमारा वो होगा बच्चे में नैतिकता का न होना। यही हमारा आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा सीखना स्थायी होता है? ए है रटकर, बी है सुनकर, सी है समझकर, डी है देखकर। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कौन सा सीखना है जो कि स्थायी होता है। अगर हम स्थायी सीखने की बात करते हैं तो चीजों को हम समझकर सीखते हैं तो जो वो ज्यादा सबसे ज्यादा स्थायी होता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी, समझकर सीखना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते रहें, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, सीखने का वह मॉडल जो बच्चों की सृजनात्मकता को उत्प्रेरित करता है। ए है बैंकिंग मॉडल, बी है रचनावादी मॉडल, सी है प्रोग्रामिंग मॉडल, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सीखने का वह मॉडल जो बच्चों में सृजनात्मकता को उत्प्रेरित करने या क्रिएटिविटी को उत्प्रेरित करने के लिए करता है, वह मॉडल कौन सा है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जब हम सृजनात्मकता या क्रिएटिविटी की बात करते हैं तो यहाँ पे रचनावादी मॉडल सबसे ज्यादा बेस्ट होगा, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जिस प्रक्रिया में व्यक्ति दूसरों के व्यवहार को देखकर सीखता है न कि प्रत्यक्ष अनुभवों के को कहा जाता है। ए है सामाजिक अधिगम, बी है अनुबंधन, सी है प्रायोगिक अधिगम, डी है अकस्मात अधिगम। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि जिस प्रक्रिया में व्यक्ति है कि दूसरों के व्यवहार को देखकर सीख रहा है, न कि डायरेक्ट या प्रत्यक्ष तरीके से सीख रहा है या अनुभव के माध्यम से सीख रहा है, तो उसे क्या कहा जाएगा, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करेंगे यह सामाजिक अधिगम कहलाएगा, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करता है? ए है पूर्ण अभिव्यक्ति, संगीतीकरण और सामान्य लक्षण की ओर निर्देशन, बी है मानसिक विकारों का न होना, सी है व्यक्तित्व के विकारों से मुक्ति, डी है उपरोक्त में से सभी। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो कि किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करेगा या करता है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जब व्यक्ति के या किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करेगा, उसके अकॉर्डिंग हमारा होना चाहिए कि किसी व्यक्ति में या व्यक्ति के अकॉर्डिंग उसका पूर्ण अभिव्यक्तित संगीतकरण और सामान्य लक्षणों की ओर निर्देशन करेगा, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाह्य अभिप्रेरणा में समावेशित किया जाएगा। ए है प्रशंसा, माफ कीजिए फर्स्ट है प्रशंसा एवं दोषारोपण, सेकंड है प्रतिद्वंदिता, थर्ड है पुरस्कार एवं दंड, फोर्थ है परिणाम का ज्ञान। इनमें से सही है। ऑप्शन पूछा गया है, ऑप्शन है ए है फर्स्ट और सेकंड, बी है फर्स्ट सेकंड और थर्ड, सी है केवल सेकंड, डी है ये सभी। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन एक बार और देखेंगे। तो जैसे यहाँ पे पूछ, पूछा जा रहा है कि बाह्य प्रेरणा की बात की जा रही है, बाह्य प्रेरणा, बाह्य प्रेरणा जैसे जैसे कि बच्चे में बाहरी प्रेरणा कैसे उत्प्रेरित की है या समावेश की जाए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे बाहरी प्रेरणा की बात करेंगे तो बच्चे की प्रशंसा करेंगे और दोषारोपण जैसे कि उसमें कुछ कमियां ऐसे बताएंगे जैसे बच्चे को बाहरी अभिप्रेरित हो तो बच्चे में बाहरी अभिप्रेरित होगा। प्रतिद्वंदिता कंपटीशन करेंगे, देखेगा कि अपने आप से कंपटीशन करेगा तो बच्चे का बाहरी अभिप्रेरणा उसे प्राप्त कर रहा है। जैसे कि किसी ने टेंथ पास किया है तो वो भी उससे उसके अकॉर्डिंग कहेगा मैं भी ऐसे अकॉर्डिंग मेहनत करूंगा और टेंथ पास करूंगा। तो क्या एक कंपटीशन हो गया, प्रतिद्वंदिता उत्पन्न हो रही है। और पुरस्कार देना, अगर कोई बच्चे से कहा कि आपको एक टेस्ट में दस नंबर लेके आने, दस में से दस लेके आने, टेन में से टेन लेके आने, आपको एक पेन दिया जाएगा, तो उससे क्या बच्चा अच्छी मेहनत करेगा। तो ये क्या हमारी एक बाहरी अभिप्रेरणा है। दंड देना भी, ये भी क्या है कि हमारी बाहरी अभिप्रेरणा कि बच्चा उद्दंडी या किसी चीज से सीख नहीं रहा है तो उसे हम बोल देंगे कि अगर आप इस क्वेश्चन को याद नहीं करेंगे, इस चीज को पढ़ेंगे नहीं, तो आपको दंड दिया जाएगा। तो बच्चे का ये हमारी बाहरी अभिप्रेरणा की तरह कार्य करेगा और बच्चा अच्छी तरह से पढ़ेगा। या बच्चे को परिणाम का ज्ञान हो कि बच्चा ये चीज जान जाए कि मुझे ये कार्य करने से मुझे ये चीज प्राप्त होगी, तो बच्चा क्या इससे एक बाहरी प्रेरणा मिल रही है कि बच्चा को पता लगेगा मेरे मेहनत करने से या मेरी ज्यादा से मेहनत करने से मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी, या मैं ये स्ट्रेंथ पास कर लूंगा या ये चीज कर लूंगा। तो क्या ये बाहरी उसके परिणाम के बारे में पता है पहले से, तो ये भी हमारा बाहर पुरस्कार या बाहरी ज्ञान या अभिप्रेरणा होगी। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाना चाहिए, माफ कीजिए हो, जा, हो जाएगा ये सभी, तो आंसर हो जाएगा हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सीखने के सही स्तर हैं? ए है तथ्य, ज्ञान प्राप्त करना, सूचना, बोध, प्रज्ञान। बी है तथ्य, सूचना, बोध, ज्ञान प्राप्त करना, प्रज्ञान। सी है तथ्य, सूचना, ज्ञान प्राप्त करना, बोध, प्रज्ञान। डी है तथ्य, बोध, सूचना, ज्ञान प्राप्त करना, प्रज्ञान। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सीखने के सही स्तर हैं, सही स्तरों के बारे में पूछा गया है। तो जैसे हम बात करते हैं सही स्तर की, तो यहाँ पे तथ्य, सूचना, ज्ञान प्राप्त करना और उसका बोध फिर प्रज्ञान करना सबसे सही स्तर होगा। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जब बालक की परीक्षा द्वारा मापी गई योग्यता के सही मूल्यांकन में स्थायित्व होता है तब उस परीक्षा को कहते हैं। ए है वैधता, बी है विश्वसनीयता, सी सुनिश्चितता, डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जब बालक की परीक्षा द्वारा मापी गई योग्यता के सही मूल्यांकन में स्थायित्व होता है तब उस परीक्षा को क्या कहेंगे, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे कि बात करते हैं यह परीक्षा को या तब उस परीक्षा को विश्वसनीयता कहेंगे, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम स्थानांतरण के द्वैतत्व सिद्धांत के प्रवर्तक थे। ए है थॉर्नडाइक, बी है स्पीयरमैन, सी है जड, डी है गिलफोर्ड। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम स्थानांतरण के द्वितंत्र सिद्धांत जो दिया था वो किसने दिया था, यह प्रतिपादक कौन है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ये दिया था स्पीयरमैन ने, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बंडूरा का कथन है कि बच्चे प्रतिक्रियाएं प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसको भी कहा जाता है। ए अभ्यास द्वारा सीखना, बी है अंतर्दृष्टि द्वारा सीखना, सी है निरीक्षणात्मक अधिगम, डी है पुरस्कार द्वारा सीखना। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा कि बंडरू का कथन है कि बच्चे जो कि प्रतिक्रियाएं प्रतिमापनीकरण द्वारा सीखते हैं उसको या जिसको क्या कहा जाता है या किसके द्वारा कहा जाता है, यह क्वेश्चन में इस प्रकार से क्वेश्चन को समझ सकते हैं। तो जैसे कि हम बात करते हैं यह निरीक्षणात्मक अधिगम होगा, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि आप बच्चों को सिखाना चाहते हो तो बच्चों से सीखिए, यह इशारा करता है। ए है अध्यापक केंद्रित शिक्षा की ओर, बी है बाल केंद्रित शिक्षा की ओर, सी है मूल्यांकन केंद्रित शिक्षा की ओर, डी है परीक्षा केंद्रित शिक्षा की ओर। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि यदि आप बच्चों को सिखाना चाहते हैं तो बच्चों से सीखिए, तो यह इशारा किसकी ओर कर रहा है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे, यह बाल केंद्र शिक्षा की ओर इशारा कर रहा है। आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बच्चों में नैतिक मूल्यों को विकसित करने का सर्वाधिक उचित तरीका है। ए है प्रातःकालीन सभा में बच्चों को नैतिक उपदेश देना, बी है विद्यार्थियों के सामने एक परिस्थिति रखना और उस पर निर्णय लेने के लिए कहना, सी है शिक्षकों एवं बड़ों द्वारा नैतिक को प्रदर्शित करना, डी है विद्यार्थियों को नैतिक और अनैतिकता के बीच अंतर करना सिखाना। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि बच्चों में नैतिक मूल्यों को विकसित करने के लिए सर्वाधिक सबसे या उचित तरीका क्या होगा, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी हम बात करते हैं, बच्चों में नैतिक मूल्यों को विकसित करने के लिए सबसे अच्छा जो उचित तरीका हुआ वो है कि विद्यार्थियों के सामने एक ऐसी, माफ कीजिए, शिक्षकों एवं बड़ों द्वारा नैतिक मूल्यों को प्रदर्शित करना सबसे बेटर होगा, क्योंकि वहां पे कि अगर टीचर और बड़े वहां पे अच्छी तरह से अपने भाव प्रकट करते हैं या अपने एक रोल मॉडल की तरफ यहाँ पे अपने आप को प्रदर्शित करते हैं तो बच्चे वहां से अच्छी तरह से सीख पाएंगे, क्योंकि बच्चे जो चीज देखते हैं वही चीज कॉपी करते हैं, उसकी नकल करते हैं। तो आंसर करेक्ट होगा इसका हमारे यहाँ पे सी, शिक्षकों एवं बड़ों द्वारा नैतिक मूल्यों को प्रदर्शित करना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन देखते हैं पहले, फिर ऑप्शन देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति सृजनात्मकता को बढ़ाने में सहायक होगी? ए सीखने हेतु सीमित अवसर हो, बी बच्चों को उत्तर याद करने के लिए कहा जाए, सी किसी समस्या का समाधान बता दिया जाए, डी जब बच्चों को स्वयं करके सीखने के लिए अधिक से अधिक अवसर दिए जाएं। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति सृजनात्मकता को बढ़ाने के लिए में सहायक होगी, क्रिएटिविटी को बढ़ाने में सहायक होगी, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं, बच्चे यहाँ पे चले जाएंगे ऑप्शन फर्स्ट पे, अवसर देखकर टैग वर्ड देख के पहले हमें क्वेश्चन को या ऑप्शन को सही से पढ़ना होगा, तब अकॉर्डिंग आंसर करना होगा। जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ ए में दे रहा है कि सीखने हेतु सीमित अवसर हो, अवसर तो देख रहा है दे रहा है, मगर यहाँ पे सीमित चीज दे रहा है। हम यहाँ क्रिएटिविटी बढ़ाने के लिए, सहायक करने के लिए हम सीमित चीजें नहीं देनी है, तो ये हमारा ऑप्शन नहीं होगा। उत्तरों को याद करने के लिए ये क्रिएटिविटी के अंदर हमारा नहीं आता है, या सृजनात्मकता के अंदर नहीं आता है, तो ये भी हमारा ऑप्शन नहीं होगा।
सी में देखा जाए तो किसी समस्या को बता दिया जाए, समाधान बता दिया जाए तो इससे भी बच्चे सीख नहीं पाएंगे। जब तक हम बच्चों को बच्चों को स्वयं करके सीखने के लिए अधिक से अधिक अवसर उपलब्ध नहीं कराएंगे तब तक बच्चे के अंदर क्रिएटिविटी या सृजनात्मकता उत्पन्न नहीं होगी या सहायक नहीं होगी। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए, बच्चों को जब बच्चों को स्वयं करने के सीखने के लिए अधिक से अधिक अवसर उपलब्ध कराना। तो आंसर ए हो जाएगा, माफ कीजिए डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गतिविधि आधारित शिक्षण पर बल देता है। ए है सभी विद्यार्थियों की सक्रिय भागीदारी, बी है निश्चित अवधि में गतिविधि पूरा करने, सी है खेलने, डी है अनुशासित कक्षा। तो क्वेश्चन में पूछा रहा है कि गतिविधि आधारित शिक्षण किस पर बल देता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं गतिविधि आधारित शिक्षण है जो कि सभी विद्यार्थियों की सक्रिय भागीदारी देता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति में बच्चे का संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास अच्छे से होगा? ए है जब बच्चों को महत्वपूर्ण माना जाए और उसकी भावना का सम्मान किया जाए। बी है बच्चों को जब बच्चों को अधिक से अधिक पढ़ने को कहा जाए। सी है जब बच्चे की कक्षा में अच्छे अंक आए। डी है जब बच्चे को अधिक बौद्धिक स्तर के अनुसार पढ़ाया जाए। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कौन सी परिस्थिति में बच्चों में संवेगात्मक और सामाजिक विकास अच्छे से होगा। तो बच्चों में हमें संवेगात्मक और सामाजिक विकास करने के लिए कौन सी परिस्थिति में सबसे बेटर होगी, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं जब बच्चे को महत्वपूर्ण माना जाए और उसकी भावना का सम्मान किया जाएगा और उसे लोकतांत्रिक इन्वायरमेंट दिया जाएगा तो बच्चा क्या है, संवेगात्मक और सामाजिक विकास बहुत अच्छी तरह से उत्पन्न होगा या होगा उसमें। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम के प्रभावशाली होने की तिथि है। ए है एक अप्रैल 2009, बी है एक अप्रैल 2010, सी है एक अप्रैल 2011, डी है एक जनवरी 2012। क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन की बात की जा रही है, अधिनियम पारित होने की या प्रभावशाली होने की तिथि पूछी गई, डेट पूछी गई क्वेश्चन में, डेट क्या थी या क्या है। तो इसके अकॉर्डिंग हम बात करती हैं राइट टू एजुकेशन की जब बात आती है, इसमें 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करने का प्रावधान है, जो कि हमारी जो संसद में पारित हुई थी वो 1 अप्रैल 2009 को हुई थी और जो कि लागू की गई थी जो कि 1 अप्रैल 2010 में लागू हुई थी। तो आंसर करेक्ट होगा हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विज्ञान एवं कला प्रदर्शनियों, संगीत एवं नृत्य प्रस्तुतियां तथा विद्यालय पत्रिका निकालना के लिए है। ए विभिन्न व्यवसायों के लिए विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करने, बी विद्यालय का नाम रोशन करने, सी अभिभावक को संतुष्ट करने, डी शिक्षार्थियों को सृजनात्मक मार्ग उपलब्ध कराने। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विज्ञान एवं कला प्रदर्शनियों के माध्यम से संगीत और नृत्य प्रस्तुतियों के द्वारा विद्यालय पत्रिका निकालना किसके लिए है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो इसके बात करेंगे यहाँ पे कि विज्ञान और कला प्रदर्शनी करने से, संगीत नृत्य प्रस्तुति करने से विद्यालय पत्रिका निकालने का मतलब है कि शिक्षार्थियों को सृजनात्मक मार्ग उपलब्ध कराना या क्रिएटिविटी उत्पन्न कराना या उसमें क्रिएटिविटी को अभिप्रेरित करना। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सामान्य विद्यार्थियों के साथ यदि आपको एक नेत्र बाधित विद्यार्थियों को पढ़ाने का अवसर प्राप्त हो तब आप उससे कक्षा में किस प्रकार का व्यवहार करना चाहेंगे। क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है, सीटेट में क्वेश्चन इस प्रकार के काफी आते हैं, तो क्वेश्चन को पहले समझेंगे, उसके अकॉर्डिंग आंसर देंगे। पहले ऑप्शन देखते हैं। ए उस पर अतिरिक्त ध्यान नहीं देंगे क्योंकि इससे अधिकांश की पढ़ाई में बाधा पहुंचती है। बी है कक्षा में उसके साथ सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करेंगे। सी है जब या आप सोचेंगे कि अंधापन उसकी नियति ही है थी और कुछ नहीं कर सकते। डी है आगे वाली पंक्ति में उसके बैठने की व्यवस्था करेंगे और उसकी सुविधा के अनुसार उसे या अनुसार गति से उसको पढ़ाएंगे। यह क्वेश्चन में बोला जा रहा है। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन एक बार और देखते हैं। क्वेश्चन में बोला कि सामान्य विद्यार्थियों के साथ यदि आपको एक बच्चा है कि जो नेत्रहीन है या बाधित है को पढ़ाने के लिए, माफ कीजिए नेत्रहीन नहीं है, बाधित है, मतलब उसे प्रॉब्लम है, पढ़ाने का अवसर प्राप्त हो रहा है, तो आप उसे कक्षा में किस प्रकार का व्यवहार करेंगे, यह क्वेश्चन क्वेश्चन है। तो जैसे बात करें, अगर आपको इस प्रकार का टीचर होने के माध्यम से आपको इस प्रकार के बच्चा मिलता है तो आपको एक समावेशी शिक्षा का आधार अपनाना होगा और आप उस बच्चे को आगे वाली पंक्ति में बिठाएंगे जिसके की बैठने की व्यवस्था करेंगे और उसकी सुविधा के अनुसार गति से उसको पढ़ाएंगे। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी।
अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। नया प्रगतिशील शिक्षा शास्त्र प्रदर्शित करता है। ए है अधिगम में निर्धारण, बी है अधिगम का निर्धारण, सी है अधिगम के लिए निर्धारण, डी है अधिगम के साथ साथ निर्धारण। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि नया प्रगतिशील शिक्षा शास्त्र क्या प्रदर्शित करता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जिसकी बात करती है नया प्रगतिशील शिक्षा शास्त्र है जो कि अधिगम के लिए निर्धारण प्रदर्शित करता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। जीन पियाजे की संज्ञानात्मक विकास की अवस्था के या अवस्थाओं के अनुसार जिसे पूर्व प्रत्यात्मक काल कहा काल जाना जाता है, निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए है इंद्रिय गति अवस्था से, बी है मूर्त सक्रिय अवस्था से, सी है पूर्व सक्रिय अवस्था से, डी है औपचारिक सक्रिय अवस्था से। क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पियाजे की संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं के अनुसार जिसे पूर्व प्रत्यात्मक काल जाना जाता है, निम्नलिखित में से किसे या किससे संबंधित है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो इसकी बात करती है इसको अकॉर्डिंग हमारा यह पूर्व सक्रियात्मक अवस्था से है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। तनुज खिलौने तोड़ता है और उसके अवयवों को देखने के लिए उसे अलग अलग कर देता है, आप क्या करेंगे? ए है तनुज को कभी भी खिलौने के साथ खेलने नहीं देंगे, बी है सदैव कड़ी नजर रखेंगे, सी है जिसकी जिज्ञासा प्रकृति को बढ़ावा देंगे और उसकी ऊर्जा की सही दशा प्रदान करेंगे, सी है माफ कीजिए डी है उसे बताएंगे कि खिलौने नहीं तोड़ने चाहिए। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा गया कि एक बच्चा है या बालक या तनुज है जो कि खिलौना तोड़ देता है और उसके अवयव मतलब पुर्जों को देखने के लिए उन्हें अलग अलग कर देता है, तो आप ऐसी कंडीशन में या स्थिति में क्या करेंगे, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करते हैं यहाँ पे कि उसकी जिज्ञासा प्रकृति को बढ़ावा देंगे और उसकी ऊर्जा को सही दिशा प्रदान करेंगे, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते रहें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम कार्य के लिए विद्यार्थियों की तत्परता का आकलन करना शिक्षकों के लिए कठिन है क्योंकि ए है तत्परता के सभी तत्व एक साथ परिपक्व नहीं होते, बी है तत्परता के अधिकतर तत्व बाहर रूप से दृश्य नहीं होते, सी है अभिभावक अपने बच्चों को उपलब्धि के लिए धकेलते हैं, सी है शिक्षक विद्यार्थियों के बाहर व्यवहार का निर्णय करने में कमजोर होते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम कार्य के लिए विद्यार्थियों की तत्परता का आकलन करना शिक्षकों के लिए कठिन है, क्यों क्यों कठिन है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं कि अधिगम कार्य के लिए जो विद्यार्थियों की तत्परता का जो आंकलन करना शिक्षकों के लिए कठिन है, उसका कारण है हमारा कि तत्परता के सभी तत्व एक साथ परिपक्व नहीं होते हैं। तो आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कक्षा कक्ष प्रक्रिया क्रियाकलाप का अंग है। ए छात्रों से प्रश्न प्रति का प्रति प्रश्न पूछना, बी है श्यामपट्ट पर छात्रों के उत्तर लिखना या छात्रों से चित्र बनवाना, सी है पाठ्य वस्तु को स्पष्ट करने हेतु चार्टों या मॉडलों का या मॉडल का प्रयोग करना, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कक्षा कक्ष क्रियाकलाप का अंग है, अंग पूछा गया है कक्षा कक्ष का। तो जिसके बात करते हैं यहाँ पे कि छात्रों से प्रश्न या प्रति प्रश्न पूछना, श्यामपट्ट पर छात्रों के उत्तर लिखवाना या लिखना या छात्रों से चित्र बनवाना, पाठ्य वस्तु को स्पष्ट करने हेतु या मॉडलों का प्रयोग करना, इस प्रकार से ये क्या, क्या है हमारे कक्षा कक्ष में क्रियाकलाप कराने के अंग है। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा उपयुक्त सभी। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत की अवस्थाओं का क्रम निम्नलिखित है। ए संवेदनात्मक गामक काल, बी है मूर्त सक्रियात्मक काल, पूर्व सक्रियात्मक काल, औपचारिक सक्रियात्मक काल। बी है संवेदनात्मक गामक काल, पूर्व सक्रियात्मक काल, मूर्त सक्रियात्मक काल, औपचारिक सक्रियात्मक काल। सी है पूर्व सक्रियात्मक काल, संवेदनात्मक गामक काल, मूर्त सक्रियात्मक काल, औपचारिक सक्रियात्मक काल। डी देखेंगे इसका, डी है पूर्व सक्रियात्मक काल, संवेदनात्मक गामक काल, औपचारिक सक्रियात्मक काल, मूर्त सक्रियात्मक काल। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत की जो अवस्था है उनका सही क्रम क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि बात करती है पियाजे जी ने जो कि संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की जो अवस्था दी थी, सबसे पहले थी संवेदनात्मक गामक काल, बच्चे जैसे कि इंद्रियों से सीखता था, पूर्व सक्रियात्मक काल, मूर्त सक्रियात्मक काल, औपचारिक सक्रियात्मक काल। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षक के कक्षा में प्रवेश करते ही कक्षा कक्ष में कौन सी क्रिया होती है? ए शिक्षक द्वारा कक्षा आकार की अनुभूति, बी छात्रों से पूर्व ज्ञान की प्रतिपुष्टि प्राप्त करना, सी है छात्रों से प्रश्न पूछना, डी है छात्रों से विचार विमर्श करना। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षक के कक्षा में प्रवेश करते ही कक्षा कक्ष में कौन सी क्रिया होती है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो इसके बात करेंगे जब टीचर क्लास में एंटर करेंगे, प्रवेश करेंगे, तो उनसे जो कक्षा में जो क्रियाकलाप या क्रिया होगी वह शिक्षक द्वारा कक्षा आकार की अनुभूति होगी। तो हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रोजेक्ट कार्य का प्रमुख आधार है। ए है प्रयोगिता, बी है वैज्ञानिकता, सी है ए एवं बी दोनों, डी है कल्पना। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्रोजेक्ट कार्य का प्रमुख आधार क्या है। प्रोजेक्ट कार्य के बारे में पूछा गया। जैसे प्रोजेक्ट कार्य की बात करती है, प्रायोगिकता और वैज्ञानिकता दोनों ही प्रोजेक्ट कार्य में आती हैं। तो हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा ए बी दोनों, सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को निम्नलिखित में से किस विधि की सहायता लेनी चाहिए? ए है ब्रेन स्ट्रीमिंग विचार बेस, बी है व्याख्यान विधि, सी है दृश्य श्रव्य सामग्री, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा कि सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को निम्नलिखित में से किस विधि की सहायता लेनी चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करती हैं ब्रेन स्टॉर्मिंग विचार बेस विधि की सहायता लेने से सृजनशीलता पोषण के लिए सहायक होगी एक अध्यापक के द्वारा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम से संबंधित किसी विद्यार्थी की समस्याओं का सबसे अच्छा उपचार है। ए है कठोर परिश्रम का सुझाव, बी है ग्रंथालय में निरीक्षण निर्धारित माफ कीजिए निरीक्षित अध्ययन, सी है निजी शिक्षण का सुझाव, डी है निदानात्मक शिक्षण। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम से संबंधित किसी विद्यार्थी की समस्याओं का सबसे अच्छा उपचार क्या होगा, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं अधिगम संबंधी जो संबंधित समस्याओं के उपचार की बात करेंगे तो निदानात्मक सबसे अच्छा उपचार होगा, शिक्षण होगा, क्योंकि बच्चे की पहले की समस्याओं का उपचार करेंगे, पहले जानेंगे क्या चीजें, फिर उसका निदान करेंगे और उससे उसकी चीजें समाप्त करेंगे, समस्या का सॉल्यूशन करेंगे, तो सबसे बेटर होगा निदानात्मक शिक्षण। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्याज माफ कीजिए प्याजे के मतानुसार बौद्धिक विकास में आत्मसाधीकरण के साथ अन्य कौन सी मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया जुड़ी हुई है? ए है आत्मसंज्ञान, बी है समंजन, सी है प्रत्यक्षीकरण, डी है अवधान। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि प्याजे के मतानुसार बौद्धिक विकास में आत्मसाधीकरण के साथ अन्य कौन सी मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया जुड़ी है। मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया के बारे में पूछा गया है कौन सी प्रक्रिया जुड़ी हुई है। तो जैसे कि बात करते हैं बौद्धिक विकास में बौद्धिक विकास में आत्मसात करने के साथ साथ जो कि मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया जुड़ी है वह है कि समंजस्य करना। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, थर्स्टन तथा लिंकर्ट निम्नलिखित में से किसके मापन से संबंधित है? ए है बुद्धि, बी है अभिवृत्ति, सी है मूल्य, डी है व्यक्तित्व। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि थर्स्टन और लिंकर्ट हैं जो कि निम्नलिखित में से किसके मापन से संबंधित हैं। तो ये दोनों संबंधित हैं हमारी अभिवृत्ति थे। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। दोस्तों सेशन हमारा ये भी समाप्त होता है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।